हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? आइए मेरे साथ बनाते हैं चने की दाल की यम यम रेसिपी। खाकर मज़ा ही आ जाएगा। तो यहाँ पर हमने 2 कटोरी चने की दाल को भिगो लिया है। तो रात को हमने भिगोया था, अभी मैं इसका पानी निकाल देती हूँ। तो ये देखिए मैंने पानी निकाल दिया है। आधी दाल को मैं यूज़ कर रही हूँ, आधी दाल की मैं बाद में आपको रेसिपी बनाकर दिखाऊंगी। तो हमने चढ़ा दिया है पैन और पैन में हम डालते हैं सिर्फ 1 टेबल स्पून तेल। इसमें हमने 2-3 कलियां लहसुन की डाल दी हैं बारीक कट करके, और ये थोड़ा सा जीरा डाल देते हैं, हल्का सा चटका लेते हैं। 3 हरी मिर्च को हमने टुकड़े करके डाल दिया है, थोड़े से कड़ी पत्ता हैं, चटका लेते हैं। और अब हम डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच हल्दी, चला लेते हैं। और ये जो 1 कटोरी भीगे हुए चने की दाल है इसको डाल देते हैं। थोड़ा सा भून लेते हैं 1 मिनट के लिए। तो ये रेसिपी बिना मसालों की है, कभी-कभी बिना मसालों की रेसिपी बनाएं, बहुत ही अमेजिंग लगती है, ओरिजिनल स्वाद आता है। तो इस रेसिपी में भी हमने मसाले नहीं डाले हैं, सिर्फ हरी मिर्च डाली है। स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं और थोड़ी सी इमली डाल देते हैं। थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। कलर डार्क हो गया है हल्दी का। फ्लेम को हम स्लो ही रखेंगे, पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे और ढक देते हैं। अब बिल्कुल 5 से 6 मिनट के लिए हमें पका लेना है। तो 5 मिनट हो चुके हैं, थोड़ा सा हम हिला देते हैं और एक्स्ट्रा भाप जो है उसको भी निकाल देते हैं। तो नमी काफ़ी निकल गई है दाल की, बिल्कुल अलग-अलग और खिली-खिली हो गई है। अब हम इसको दबा करके चेक कर लेंगे। तो इसमें से एक दाना हम लेते हैं और ये देखिए हमने इसको दबाया, तो दबाने से ये दाना टूट रहा है। बहुत ज़्यादा मैश नहीं होगा, लेकिन ये बीच से टूट जाए, बस इतना ही हमें पकाना है। तो अब हम क्या करेंगे, फटाक से गैस को बंद कर देंगे और अब थोड़ा सा दाल को हम ठंडा कर लेते हैं। और जब तक दाल ठंडी हो रही है तब तक हम फटाफट आटे का डो बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम गेहूं का आटा ले रहे हैं। ये हमने 2 कटोरी गेहूं का आटा ले लिया है। 1 कटोरी चने की दाल है, 2 कटोरी आप आटा ले लीजिए। थोड़ी सी अजवाइन को हाथों में रखिए और अच्छे से मसल लीजिए। मसलने से अजवाइन में खुशबू ज़्यादा हो जाती है, यानी कि तेज़ी से बढ़ती है। और स्वाद के अनुसार हम नमक डाल देते हैं और 2 चम्मच हमें तेल डालना है। तो यहाँ पर हमने पका हुआ तेल डाल दिया है। आप चाहें तो देसी घी का मोमन लगाइए, वो भी बहुत जानदार होता है। तो अब हम एक स्मूथ आटा बना करके तैयार करेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और मसलते जाएंगे और एक स्मूथ डो बना करके तैयार करेंगे। हार्ड डो हमको बिल्कुल भी नहीं लगाना है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी नरम आटा हमने लगाकर तैयार किया है। अब हम चिकनापन बढ़ाने के लिए थोड़ा सा तेल और डाल देते हैं और अच्छे से आटे को मसल लेते हैं। तो इससे आटा बिल्कुल ही स्मूथ हो जाएगा, बहुत ही फ्लफी बनेगा। तो ये देखिए, ये हमने डो बनाकर तैयार कर लिया है। ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, लचीला है। ढक के रख देते हैं साइड में। और ये हमारी दाल है, ठंडी हो गई है। तो अब हम लेते हैं मिक्सर का जार। तो ये हमने अपना खिलौना बेबी जार ले लिया है। तो इस बेबी जार में हम डालते हैं थोड़ी-थोड़ी दाल और पीस करके तैयार करेंगे।
तो फाइनली अभी तक हमारा मिक्सर ठीक नहीं हो पाया है तो मुझे इसी में काम चलाना है। खैर काम चल जाता है। तो ये देखिए मैंने पीस ली है दाल, बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है। सूखा ही दाल को हमें पीसना है और बीच बीच में हिला लेना है। तो इस तरह से हम दाल को पीस के तैयार कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दाल पीसकर रेडी हो गई है। इस तरह की भुरभुरी दाल हमें पीसनी है, बहुत ज़्यादा चिकनी दाल नहीं पीसनी है, थोड़े से दाने से रखने हैं। और ये देखिए बिल्कुल सूखी दाल बनकर तैयार हुई है। इसी तरह से बची हुई जो दाल है उसको भी हम पीस लेते हैं। अगर आप स्पाइसी खाना खाने के शौकीन हैं तो आप और मसाले इसी दाल में मिला दीजिए, जैसे कि लाल मिर्च मिला दीजिए, धनिया पाउडर मिला दीजिए, गरम मसाले मिला दीजिए। लेकिन हमने यहाँ इसमें सिर्फ हरी मिर्च और लहसुन का ही इस्तेमाल किया है। और ये देखिए दाल रेडी हो गई है और गजब की दाल खुशबू दे रही है। बिना मसालों के भी ये दाल बहुत ही गजब के फ्लेवर वाली है। तो अब आटे का एक छोटा सा पेड़ा तोड़ लेते हैं, सूखे आटे में लपेट लेते हैं अच्छे से। और ये देखिए इसको हम भर करके तैयार कर रहे हैं। तो स्मूथ आटा होने की वजह से दाल बिल्कुल भी निकलेगी नहीं। एक छोटी सी कटोरी का आकार दे देते हैं और इस कटोरी के अंदर हम दाल के मसाले को भरेंगे। तो आप जितना चाहें उतना भरें, मैं तो अच्छे से भरती हूँ, थोड़ा ज़्यादा ही, क्योंकि जब हम दाल के पराठे बनाते हैं तो जब दाल खूब सारी भरी हुई होती है तो उसका स्वाद बेहतरीन आता है। इस तरह से हमने दाल को भर लिया, पूरी तरह से इसको कवर कर देते हैं। ऊपर का भाग है उसको भी बंद कर देते हैं और एक बार फिर से चपटा करके पूरी लोई को तैयार कर लेते हैं। तो हमारी लोई तैयार हो गई है। अब हम इसको फटाफट बेलेंगे। तो इसको हमारे यहाँ dalparantha या दाल bedhi भी बोलते हैं और अक्सर तो ये आषाढ़ी पूर्णिमा के दिन बनाकर खाई जाती है। वैसे तो जब मर्जी आए तब आप बनाइए, पर हमारे यहाँ तो फेस्टिवल भी इतने होते हैं कि एक एक स्पेशल चीज़ के फेस्टिवल होते हैं, तो हमारी फैमिली में कुछ ना कुछ ऐसा अलग बनता ही रहता है। पर कभी भी बनाकर खाओ, बच्चों को टिफ़िन में दो, बहुत ही बेहतरीन नाश्ता है और आप लंच डिनर किसी भी समय में इसको खा सकते हैं। तो अब बेल लीजिए। तो ये देखिए स्मूथ तरीके से हमने बेल लिया है और फटाफट हम तवे में डाल देते हैं। अब हम क्या करेंगे, दोनों तरफ से संभालते हुए पलट देंगे। बिल्कुल भी ये नहीं फटेगी, बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हुई है। और इसी तरह से हम दूसरी लोई को भी तैयार कर लेते हैं और इसमें भी दाल को अच्छे से दबा दबा करके भर लेते हैं और चारों तरफ से कवर कर लेते हैं। तो हमारी दाल की bedhi बिल्कुल बनकर रेडी है। ये देखिए, अगर इस तरह से पेड़े बनते हैं स्मूथ आटे से तो वो बेलने में फटते नहीं हैं। तो ये ट्रिक को आप ज़रूर फॉलो कीजिए। एक बार अगर आटा हार्ड हो गया तो बेलने में बड़ी परेशानी होती है और साइड से दाल निकल जाती है। तो ये देखिए बिल्कुल दाल नहीं निकली है, बनकर रेडी है। और इधर हमारा ये जो पराठा है दाल का, ये भी पक रहा है। तो अब आप ऊपर से तेल लगाइए, घी लगाइए, सेलो फ्राई कर लीजिए।
दबा दबा कर अच्छे से सेक लेंगे। तो बिल्कुल बढ़िया पॉकेट की तरह फूल रहा है और दो तीन बार इसको पलटेंगे। तो जब तक सुनहरा कलर ना आ जाए तब तक आप पलटते रहिए। ये देखिए कितना बढ़िया dalparantha बनकर तैयार हुआ है। गजब की खुशबू है, कोई भी मसाले नहीं है, बिल्कुल सिंपल है और उतना ही टेस्टी है, उतना ही पौष्टिक भी है। तो बन गया ना कितना सुंदर dalparantha. तो चलिए इसको अब हम निकाल लेते हैं। तो फटाफट अब हम दूसरा पराठा डालते हैं और इसी तरह से आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए ये पराठा भी बिल्कुल नहीं फटा है। तो जैसे जैसे आप बनाते जाएंगे आपका अंदाज अच्छा होता चला जाएगा। तो इसलिए कोई भी रेसिपी अगर बनाते हैं तो एक बार में परफेक्ट ना बने तो बिल्कुल हार मत माने, दूसरे बार बनाएं और जो गलती पहले हो जाए उसको ना दोहराएं। तो हमने भी ऐसे ही सीखा है, करते करते सीखा है, मम्मी से दादी से देखकर सीखा है, अपने फैमिली में देखकर सीखा है और शादी होने के बाद सासू माँ को देखकर सीखा है। तो सीखने का तो यही एक तरीका है कि अगर हम करते रहेंगे तो करते करते ही सीख जाएंगे। और इधर हमारे राइस भी बनकर रेडी हैं। तो ये dalparantha और ये हमारा जीरा राइस, थोड़ी सी हमने इसमें सब्जियां डाल दी हैं, पुलाव की तरह कर लिया है। और ये dalparantha, वाह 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 वाह, बहुत ही टेस्टी है वाकई। इसमें मसाले कुछ भी नहीं है, इसके बावजूद ये कितना टेस्टी है। आप बनाकर जब खाएंगे तभी आपको पता चलेगा। तो अब इन दोनों पराठों को मैं सर्व करती हूँ। तो ये देखिए हमने अपना राइस ले लिया है थाली में और इधर हमने आज कद्दू की सब्जी बनाई है। कद्दू की सब्जी के साथ दाल के पराठे की बहुत ही अच्छी जोड़ी होती है।
और ये हमने काले वाले चने और आलू की जूस वाली सब्जी बनाई है। दाल पराठे के साथ चने की सब्जी का बहुत आनंद आता है और देसी वाले चने की सब्जी बनाएं तो ये गजब की लगती है। तो हमारे यहाँ तो इस थाली को हमेशा पूर्णिमा के दिन बनाया जाता है, आषाढ़ के मौसम में। तो ये मेरी वही थाली है और ये देखिए कितने अच्छे दाल के पराठे तैयार हुए हैं, मैं आपको फाड़ कर दिखा रही हूँ। तो अभी गर्म है, थोड़ा मैं संभाल रही हूँ। ये देखिए कितने अच्छे चारों तरफ तक मसाले फैले हुए हैं और बहुत ही स्मूथ पराठे बनकर के तैयार हुए हैं। वैसे आप इन पराठों को अचार के साथ, चटनी के साथ भी खा सकते हैं, पर अगर घर में डिनर में बना रहे हैं या लंच में बना रहे हैं तो इस तरह से पराठे बना करके तैयार कीजिए। फ्रेंड, गजब का स्वाद आता है और बनाने में इतने सिंपल हैं कि बिल्कुल भी सोचना नहीं पड़ता है और ना ही ये रेसिपी बिगड़ती है। तो अब आप इस तरह से थाली बना करके आनंद लीजिए और रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट में बताइए। नमस्कार।